Hello my YouTube family, welcome back to my channel. आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं नूडल्स रोल। इसको बनाना बहुत ही इजी है। अगर आपके घर में कोई पार्टी है या बच्चों का कोई आप फ़ंक्शन कर रहे हैं या आपके यहाँ पे गेस्ट आ रहे हैं तो इसको आप बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने एक पतीले में लिया है पानी। इसे हमने बॉईल कर लिया है। जब ये बॉयल हो जाए तो इसमें हम डालेंगे मैगी के दो पैकेट। इसके अंदर से जो मैगी में मसाला निकलता है उसको हम रख लेंगे, उसको भी हम इसमें यूज़ करेंगे, लेकिन इसको अभी हमने पानी में नहीं डालना है और मैगी को हमने ज़्यादा गलाना नहीं है। अब मैगी को दो मिनट बॉईल करने के बाद इसको हमने छान लेना है। इसको थोड़ी देर छन्नी में रखे रहने दीजिए जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। अब हमने लिया है यहाँ पर सब्जियों को, जिसमें मैंने ली है एक छोटा प्याज जिसको हमने बारीक बारीक काट लिया है। थोड़ी सी बंद गोभी ली है, इसको भी हमने बारीक बारीक काट लिया है। शिमला मिर्च और गाजर को भी हमने बारीक काट लिया है। अब एक पैन में डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हुई सब्जियाँ। प्याज को इसमें लाल नहीं करना है, सारी सब्जियों को हमने एक साथ डाल दिया है और इसको फुल गैस पर एक से दो मिनट तक सौते कर लेंगे कि सब्जियों का पानी सूख जाए। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और मैगी का जो मसाला हमने रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। नमक और मसाला डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि मसाला सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बॉईल की हुई मैगी और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक सब्जियाँ और मैगी अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती। मैग अब नूडल्स बनकर हमारे तैयार हैं। इसको हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे कि जिससे ये ठंडा हो जाए। रोल्स बनाने के लिए एक कढ़ाई में हम डालेंगे तेल। आप यहाँ पर कोई सा भी तेल यूज़ कर सकते हैं। तेल को हमने अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक तेल हमारा गर्म हो रहा है, हम कुछ रोल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके लिए हमने एक ब्रेड को पानी में डाला है, उसको दोनों हाथों से अच्छे से दबाएँगे कि पानी निकल जाए। फिर इसमें हम भरेंगे नूडल्स जो हमने बनाए थे और चारों तरफ से इसको जैसे हम कटलेट बनाते हैं वैसे इसको बंद कर देंगे। इसी तरह से हम पाँच छः कटलेट बनाकर रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो सारे रोल्स इकट्ठे बनाकर भी रख सकते हैं, फिर बाद में इनको एक साथ तल सकते हैं। अगर आपके घर में शाम को पार्टी है तो आप इनको सुबह भी बनाकर रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर पाँच से छः रोल बना लिए हैं और तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है।
जब आप इसको तल रहे हैं तो आप इस बात का ध्यान दें कि तेल अच्छे से गर्म हो और इसको हमें सिम गैस पर नहीं तलना है, इसको फुल गैस पर ही तलना है। अगर हम इसको सिम गैस पर तलेंगे तो इसके अंदर तेल भर जाएगा और फिर वो खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। तेल हमारा अच्छे से गर्म है तो चलिए इसको जल्दी से तल लेते हैं। इसको हम तेल में डालेंगे। जब ये एक तरफ से अच्छे से पक जाएंगे तो इसको हम चम्मच से पलट देंगे। इसको करछी से उठाइएगा मत क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट हैं और ये टूट सकते हैं। हमने सारे कटलेट्स इसी तरह बनाकर रेडी कर लेने हैं। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएं तो इनको आप निकाल लीजिए एक टिश्यू पेपर पर। अब नूडल्स रोल बनकर एकदम तैयार हैं। ये बाहर से एकदम क्रिस्प और अंदर से एकदम सॉफ्ट बने हैं। इनको एंजॉय कीजिए टमाटो केचप या घर की बनी हरी चटनी के साथ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा।